नमस्कार, तो आज से हम एक नई सीरीज़ जो है वो चला रहे हैं। ये जो नई सीरीज़ हम चला रहे हैं ये पेपर वन के लिए चलाई जा रही है। आपको पता है कि Himachal Pradesh public service commission ने अपना पैटर्न जो है वो चेंज किया है। अब इसमें पेपर वन और पेपर टू होंगे। तो पेपर वन में जो है एक तो तीस नंबर की HP GK आएगी, तो HP GK मिशन एलाइट से हम कवर कर रहे हैं, और तीस नंबर का जो है वो एक और लिखा है वहाँ पर उन्होंने कि जनरल नॉलेज ऑफ नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स का जो है वो आएगा। तो उसमें डेफिनेटली इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो इन्वॉल्व किए जाएंगे, डाले जाएंगे। तो उन्हीं क्वेश्चंस को जो है इस पेपर वन की सीरीज़ में हम कवर करेंगे। ये जो पेपर वन की सीरीज़ हम चला रहे हैं यहाँ से इंश्योर करेंगे कि तीस नंबर जो है वो पक्के हो सकें और डेफिनेटली यहाँ से जो है आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प मिलने वाली है। दूसरी बात आप साथ में ये ध्यान रखें कि ये पायलट बेसिस पर हम चला रहे हैं। जैसे सफलता सीरीज़ चलाई थी, पहले हम 10 पार्ट जो हैं वो इसके डिस्कस करेंगे जैसे कि सफलता सीरीज़ के किए थे। उसके बाद देखेंगे फर्दर आपका रिस्पांस की किस तरह से है, फिर कंटिन्यू करेंगे इसको अगर ठीक रहता है। जैसे सफलता सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे आगे क्योंकि आपका रिस्पॉन्स अच्छा था, उसमें आप सभी ने पॉजिटिव रिस्पॉन्स अब दिया है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन से जो है हम स्टार्ट करते हैं। ये जो पेपर वन की सीरीज़ चलाई गई है तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर बोलते हैं India launched operation Dost to extend assistance to which of the following country after the devastating earthquake. तो बोलते हैं कि भारत ने विनाशकारी भूकंप के बाद निम्नलिखित में से किस देश को सहायता प्रदान करने के लिए ऑपरेशन दोस्त जो है वो चलाया है। तो देखो एक कंट्री है जहां पर भारी भूकंप जो है वो आया, का, काफ़ी तबाही जो था वो उस भूकंप ने मचाई, और अब इंडिया ने जो था अपना एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम इन्होंने रखा ऑपरेशन दोस्त। तो ऑपरेशन दोस्त जो था वो इंडिया ने चलाया और अब इंडिया वहां पर जाकर सहायता करेगा। तो ये टर्की, टर्की में जो था वो ऑप्शन सी सही आंसर है, तुर्की आप कहिए हिंदी में, यहाँ पर भूकंप आया था। यहाँ पर 7.7 मैग्नीट्यूड का भूकंप जो था वो आया था। अब इस भूकंप से जो भी नुकसान हुआ इंडिया अपनी सहायता भेज रहा है। इंडिया ने अपने छः प्लेन भेजे, छः प्लेन्स में इंडिया ने अपनी एनडीआरएफ की टीम भेजी। एनडीआरएफ का मतलब है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स। ये जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स है ये इंडिया ने यहाँ पर भेजी। इंडिया ने ज़रूरी जो मेडिकल इक्विपमेंट है वो भेजे। इंडिया ने रेस्क्यू टीम भी साथ में भेजी। इंडिया ने डॉग स्क्वाड भी जो था वो साथ में भेजे ताकि टर्की की जो है वो सहायता की जा सके। टर्की के साथ साथ सीरिया में भी जो था वो प्रभाव देखने को मिला, तो सीरिया में भी जो था ये इंडिया ने अपनी टीम भेजी है, ये भी आपने ध्यान रखना। जो भूकंप होता है उसको जो मेज़र करने का जो पैमाना होता है जिसके मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड को जो मापता है वो रिक्टर स्केल होता है, वो भी आपने ध्यान रखना है। तो सेवन सेवन पॉइंट सेवन जो था वो रिक्टर स्केल में रिक्टर स्केल में स्केल में जो था उसका मैग्नीट्यूड था।
ये सारा आप यहाँ से ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, क्या बोलते हैं? बोलते हैं recently who has been appointed as the chief executive officer of NITI Aayog. तो देखो, नीति आयोग के नए सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो हैं वो बनाए गए हैं, अपॉइंट किए गए हैं। इनका नाम ज़रूर ध्यान रखना है, कंफ्यूजन आपको होगा उसको भी दूर करेंगे। बी बी आर सुब्रमण्यम जो है ये नए बने हैं, ऑप्शन सी नए सही आंसर है। अब ये नए सीईओ बने हैं, क्यों बने हैं नए? आपने तो परमेश्वर अय्यर भी पढ़ा होगा कुछ टाइम पहले ही। परमेश्वर अय्यर बने थे, बिल्कुल सही बात है, एक कुछ टाइम पहले लास्ट ईयर बने थे ये। अब इनको जो है वो वर्ल्ड बैंक में भेज दिया गया है। वर्ल्ड बैंक में इन्हें एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट पर भेजा गया है, दो साल के लिए भेजा गया है। तो ये तो वहाँ वर्ल्ड बैंक में चले गए। नीति आयोग हमारा खाली बच रहा था यहाँ पर सीईओ की पोस्ट, बीवीआर सुब्रमण्यम को जो था वो बना दिया गया। सीईओ जो है बीबीआर बीवीआर सुब्रमण्यम है, इसके चेयरमैन पूछे जाते हैं तो चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो इसके चेयरमैन है। नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? नीति आयोग की स्थापना जो था वो 2015 में की गई थी। पहले ये प्लानिंग कमीशन के नाम से जो था वो जाना जाता था। तो ये सारे क्वेश्चंस आप यहाँ से ध्यान रखें, इन क्वेश्चंस में बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following country is constructing futuristic mega city called NEOM. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नियोम नामक फ्यूचरिस्टिक मेगा सिटी का निर्माण कर रहा है? तो एक कंट्री ऐसी है जो फ्यूचरिस्टिक सिटी का निर्माण कर रही है, इसको नाम दिया गया नियोम। तो नियोम का कंस्ट्रक्शन कौन कर रहा है? सऊदी अरबिया कर रहा है। क्या सही आंसर हो जाएगा? ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब सऊदी अरबिया जो है वो नियोम नामक एक सिटी का जो है वो निर्माण कर रहा है। अब सऊदी, यहाँ से आप जानिए इस सिटी के बारे में। नियोम सिटी जो है ये एक सऊदी अरबिया का एक प्रोजेक्ट है, इसको ब्रेन चाइल्ड आप कह सकते हैं, फ्यूचरिस्टिक सिटी, जो सऊदी अरबिया के क्राउन प्रिंस है जिनका नाम मोहम्मद बिन सलमान है, जिनको एम बी एस भी कहते हैं, ये जो है ये इसका ब्रेन चाइल्ड माने गए। ये जो मेगा सिटी प्रोजेक्ट है ये स्प्रेड हुआ अप्रोक्सीमेटली 26,500 स्क्वायर स्क्वायर किलोमीटर में, स्क्वायर में, स्क्वायर में सॉरी। तो ये आपने ध्यान रखना है। तो ये आप इसके बारे में ध्यान रखिए। ये जो फर्स्ट प्लान था ना इसका, ये अनवील किया गया था प्रिंस मोहम्मद के द्वारा, ये जो मोहम्मद बिन सलमान है इनके द्वारा 2017 में कि हम नियोम नामक कोई सिटी बनाएंगे, उसके लिए उन्होंने सोच लिया था। तो ये था उनका विजन, ये आप सारा आप यहाँ से ध्यान रखें। तो ये फ्यूचरिस्टिक सिटी के बारे में पता चल गया आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं, बोलते हैं which planet has the highest number of moons as of 2023। अभी बोलते हैं, अभी एक डेटा सामने आया जिसमें पता चला कि एक प्लेनेट ऐसा है जिसके highest number of highest number of moons जो था वो काउंट किए गए। मून्स का मतलब क्या हुआ, जैसे हमारा पृथ्वी है तो हमारा पृथ्वी का जो एक नेचुरल सैटेलाइट है वो मून है हमारा। वैसे ही अलग अलग प्लेनेट है उनके नेचुरल सैटेलाइट्स हैं मून्स जिनको कहा गया।
तो जुपिटर ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होगा। जुपिटर जो है वो ऐसा एक ग्रह बन गया भी जिसके हाईएस्ट नंबर ऑफ मून्स जो है वो हैं। अब यहाँ से क्या आप जानेंगे, एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा जो है वो 12 नए मून्स जो हैं वो डिस्कवर किए गए हैं जुपिटर के। अब तो जो टोटल नंबर ऑफ मून्स इसके हो गए हैं वो 92 हो गए हैं। 92 टोटल नंबर ऑफ मून्स इसके हो गए हैं। इससे पहले सैटर्न प्लेनेट जो है, सैटर्न के हाईएस्ट मून्स जो था वो काउंट किए गए थे। 83, 83 मून्स जो था वो सैटर्न के माने जाते थे इससे पहले, परंतु अब जुपिटर ने ये स्थान जो है वो ले लिया है। तो साइंस का क्वेश्चन भी हो गया, करंट अफेयर का क्वेश्चन भी हो गया, दोनों क्वेश्चंस आपके यहाँ पर कवर हो गए। अगर हम बात करें कि आने वाले टाइम में जुपिटर के ऊपर कोई मिशन अगर कोई कंट्री भेज रही है, जैसे हमने चंद्रमा के ऊपर मिशन भेजे हैं, हमने मार्स के ऊपर मिशन भेजे हैं, तो जुपिटर के ऊपर भी मिशन भेजे जा रहे हैं। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ESA जो है वो एक यहाँ पर अपना जो है वो मिशन भेजेगा 2023 के एंड तक। और नासा और नासा भी यहाँ पर अपना मिशन भेज रहा है। नासा का जो मिशन है वो यूरोप क्लिपर नाम है इसका, यूरोप क्लिपर। ये जाएगा, ये जुपिटर के जुपिटर के जो मून्स होंगे, यूरोपा मून्स है इसका एक, उसको जो है वो स्टडी करेगा, जाकर एक्सप्लोर करेगा। और बाकी के प्लेनेट्स की अगर हम बात करते हैं तो देखो बाकी यूरेनस के जो हैं वो 27 प्लेनेट जो है वो कंफर्म है, नेपच्यून जो है वो उसके 14 प्लेनेट कंफर्म है, मार्स जो है मार्स के दो प्लेनेट कंफर्म है। और हमारा अर्थ मैंने बताया आपको कि इसका एक है वो मून है, वो आपने ध्यान रखना है। वीनस और मरकरी का कोई भी नेचुरल मून जो है वो नहीं है, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये आप यहाँ से ध्यान रखें। ये ये नीति आयोग की जानकारी थी, थोड़ा आगे पीछे हो गई है, परंतु चलो कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which of the following Indian state first marina which will be constructed. देखो भारत के पहले मरीना का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है, कौन से स्टेट में जो है वो किया जा रहा है। तो इंडिया का जो पहला मरीना जो है वो कंस्ट्रक्ट किया जाएगा वो कर्नाटक में किया जाएगा। ऑप्शन बी सही आंसर है, कर्नाटक में किया जाएगा। ये नहीं भूलेगा आपको, कर्नाटक में अभी इलेक्शन आ रहे हैं, अभी इलेक्शन होंगे 10 मई को शायद वहाँ पर वोटिंग है, तो आप ध्यान रखें, कर्नाटक के साथ जोड़ लें। कर्नाटक वैसे भी चर्चा में है आजकल। और कर्नाटक का अगर हम बात करते हैं तो कर्नाटक में कहाँ पर ये किया जाएगा, कर्नाटक के बिंदूर और उडुपी डिस्ट्रिक्ट में जो है ये किया जाएगा, ये आपने ध्यान रखना है। क्यों ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जा रहा है? ये प्रोजेक्ट इसलिए स्टार्ट किया जा रहा है ताकि कोस्टल टूरिज्म जो होता है, कोस्टल टूरिज्म को जो है वो बढ़ावा दिया जा सके। कोस्टल टूरिज्म के कोस्टल टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए जो है ये किया गया। ये जो आपका कर्नाटक स्टेट है, मैंने कहा कि अभी यहाँ पर इलेक्शन है तो 224 यहाँ पर जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हैं, ये आपने ध्यान रखना है। 224 यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हो गई।
और कर्नाटक का जो हेडक्वार्टर है वो कर्नाटक बेंगलुरु में जो है वो स्थित है, जिसकी 1884 में जो था वो स्थापना की गई थी। ये आपने ध्यान रखना है। IT sector के लिए कर्नाटक काफ़ी फेमस है, ये सारा आप यहाँ से जोड़ लें। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं Ultrasat is the first telescope mission of which of the following country. तो बोलते हैं कि अल्ट्रासेट निम्नलिखित में से किस देश का पहला टेलीस्कोप मिशन है। तो अल्ट्रासेट जो है वो इजराइल का, ऑप्शन ए जो है वो सही है, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। इजराइल, इजराइल का जो है, इजराइल होगा यहाँ पर, ईरान नहीं, इजराइल होगा ऑप्शन डी। इजराइल का जो है वो अल्ट्रासेट जो है वो फर्स्ट टेलीस्कोप मिशन है, ये आप यहाँ से ध्यान रखें। अब ये चर्चा परिचर्चा में क्यों था? ये चर्चा परिचर्चा में इसलिए था क्योंकि नासा इसको लॉन्च करेगा। नासा जो है वो इजराइल का जो पहला इजराइल का जो पहला स्पेस टेलीस्कोप मिशन है जिसका नाम अल्ट्रासेट है, उसको 2026 के आते आते जो है वो लॉन्च करेगा। ये आपने ध्यान रखना है कि 2026 तक इसका टारगेट रखा गया है। अल्ट्रासेट, इसका पूरा नाम भी आप सुन लीजिए, इंपॉर्टेंट नहीं है exam पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ज़्यादा, परंतु पूरा नाम है इसका ultra violet transient astronomy satellite, ये इसका पूरा नाम है। तो ये सारा आपको पता चल गया, नासा लॉन्च करेगा, इजराइल का जो है ये है 2026 तक कर दिया जाएगा अल्ट्रासेट का पूरा नाम, इतना काफ़ी है याद रखने के लिए। अगला question most most important question है और मोस्ट एक्सपेक्टेड है कि अगर ये क्वेश्चन इस तरह का पूछा गया तो यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। बोलते हैं which film won the best film honour at Dada Saheb Phalke international film festival award 2023। तो बोलते हैं कि दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2023 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का सम्मान जो है वो मिला है। यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर बेस्ट फिल्म जो है वो पूछा गया है। अगर आपसे बेस्ट फिल्म पूछा गया है तो कश्मीर फाइल्स को मिला है, ऑप्शन बी सही आंसर है। कश्मीर फाइल्स आपने ध्यान रखना है, कश्मीर फाइल मूवी है जिसको जो है वो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। कंफ्यूज मत होइए अभी, सुनिए डिटेल से। ये जो आर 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 या फिर ट्रिपल आर कह लीजिए, ये जो मूवी है जो एस एस राजामौली के द्वारा जो है वो डायरेक्ट की गई है, इसको भी अवार्ड मिला है। परंतु इसको किस चीज़ का अवार्ड मिला है, इसको Dada Saheb Phalke international film festival award मिला है फिल्म ऑफ द ईयर का। किसका? फिल्म ऑफ द ईयर का। और ये जो कश्मीर फाइल है इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, दो ही क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे यहाँ से, परंतु ये दोनों क्वेश्चन जो है माइंड में सेट होने चाहिए, फिल्म ऑफ द ईयर और बेस्ट फिल्म का अवार्ड। तो ये आप ज़रूर ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, बोलते हैं what is India's rank on international intellectual property index released this year. तो बोलते हैं कि 2023 में जो international intellectual property index release किया गया उसमें बोलते हैं कि भारत का जो है वो कौन सा स्थान रहा। तो international intellectual property index release किया गया, इसमें भारत का फोर्टी सेकेंड स्थान रहा, ऑप्शन सी सही आंसर है।
अब थोड़ा सा डिटेल से मैं एक्सप्लेन करता हूँ, तब क्लियर हो जाएंगे कॉन्सेप्ट। इंडिया का रैंक रहा forty second among fifty five leading global economies. तो fifty five five total global economies थी जो लीड कर रही थी, जिसको जिनको काउंट किया गया, उसमें से इंडिया ने फोर्टी सेकेंड स्थान जो था वो हासिल कर लिया। ये रिलीज़ किसके द्वारा किया जाता है ये भी पता होना चाहिए। तो ये रिलीज़ किया जाता है US chamber of commerce. US chamber of commerce ने फरवरी 2023 में इसको रिलीज़ किया था। ये आपको पता चला। टॉप स्थान किसका रहा जी? तो टॉप स्थान रहा इसमें यूनाइटेड स्टेट का, यूएस का टॉप स्थान रहा। दूसरे नंबर पर कौन सी कंट्री रही? यूनाइटेड किंगडम दूसरे नंबर पर रहा। तीसरे नंबर पर जो था वो फ्रांस रहा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया ये आपके लिए, अब ये नहीं भूलना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? बोलते हैं in which of the following Indian state world's largest and unique Divyang park foundation was laid. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क की नींव रखी गई है? दुनिया का सबसे बड़ा भी है और अनोखा भी है। इस दिव्यांग पार्क की थीम जो है वो रखी गई है कहाँ पर? महाराष्ट्र में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसकी जो उद्घाटन किया गया वो किसके द्वारा किया गया? तो जो हमारे रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे मिनिस्टर हैं उनके द्वारा किया गया, नितिन गडकरी जी के द्वारा। ये आपने ध्यान रखना है। ये जो दिव्यांग पार्क है, अनुभूति इंक्लूसिव पार्क भी इसको कहा गया, और ये नागपुर महाराष्ट्र में जो है वो इनॉग्रेट किया गया। ये आपने ध्यान रखना है। अब क्यों इसको कहा गया कि ये अनोखा भी है, यूनिक भी है? क्योंकि ये पार्क जो है यहाँ पर बहुत बड़ा एरिया है एक, और इसमें प्ले एरिया होगा पहले तो स्पेशली जो चिल्ड्रन है उनके लिए, और हाइड्रोथेरेपी भी यहाँ पर होगी। हाइड्रोथेरेपी है, वाटर का यूज़ किया जाएगा बॉडी को ट्रीट करने के लिए, और वाटरफॉल साउंड थेरेपी यहाँ पर होगी, क्ले यूनिट यहाँ पर होगी, सेंसरी पार्क यहाँ पर होंगे। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होंगी और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो थोड़ी सी यूनिक है। अब देखो वाटर पार्क आपने सुना होगा, परंतु वाटरफॉल की साउंड की थेरेपी यहाँ पर होगी, क्ले यूनिट यहाँ पर होगी, हाइड्रोथेरेपी यहाँ पर दी जाएगी, स्पेशली चिल्ड्रंस को जो है वो अलग से स्पेस दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर होंगी, ये आप ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which city recently host the world government summit 2023। बोलते हैं कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 जो है वो कौन सी सिटी ने होस्ट की, कौन किस सिटी ने इसकी मेज़बानी की? तो इसकी मेज़बानी दुबई के द्वारा की गई। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। दुबई ने इसकी मेज़बानी की। मेज़बानी से रिलेटेड क्या क्वेश्चन आप डिस्कस कर लेंगे। अभी जी ट्वेंटी की मेज़बानी कौन कर रहा है? इंडिया कर रहा है। तो जी ट्वेंटी की जितनी भी अलग अलग मीटिंग्स हो रही हैं वो कहाँ पर हो रही हैं? वो इंडिया में ही जो है वो हो रही हैं। ये क्वेश्चन मान के चलिए कि पूछा गया तो इसी तरह से एज सच पूछ लिया जाएगा, ज़्यादा घुमा फिरा कर नहीं करेंगे इसको, तो ये आप नोट करना।
अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently who has been elected as the new president of Bangladesh. तो बोलते हैं कि अभी हाल फिलहाल में बांग्लादेश के नए प्रेसिडेंट किसको बनाया गया है। तो बांग्लादेश के जो नए प्रेसिडेंट बने हैं वो बने बने हैं मोहम्मद साहबुद्दीन चुप्पू। मोहम्मद साहबुद्दीन चुप्पू, इनका नाम थोड़ा सा अलग है तो ये आपको याद रह जाएगा कि ये जो है वो बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त जो है वो किए गए हैं, इनको नियुक्ति जो है वो मिली है। अब आपने ध्यान रखना है बांग्लादेश के बारे में। पहले तो जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा कंपोज किया गया है। पहली बात आपने ये ध्यान रखनी है। दूसरी बात, अब बांग्लादेश की जो है वो स्पेसिफिक रूप से बात करते हैं कि यहाँ के यहाँ के एक तो प्रेसिडेंट नए बनाए गए हैं, वो आपने जान लिया। यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है शेख हसीना, शेख हसीना और यहाँ की जो कैपिटल है वो ढाका में है, वो आपको पता है। वो बड़ी बेसिक टर्म्स आपकी यहाँ से हो गई। कौन कौन से इंडियन स्टेट जो है वो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो हमारे इंडिया के स्टेट जो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, क्योंकि इंडिया सबसे ज़्यादा बाउंड्री शेयर करता है बांग्लादेश के साथ, अप्रॉक्सीमेटली 4096 किलोमीटर ये बाउंड्री शेयर करता है। तो इंडिया का एक तो असम, इंडिया का दूसरा त्रिपुरा, इंडिया का तीसरा मिजोरम, इंडिया का चौथा मेघालय, इंडिया का पांचवा वेस्ट बंगाल। ये पांच स्टेट जो है, ये पांच स्टेट जो है वो किसके साथ बाउंड्री शेयर करते हैं? बांग्लादेश के साथ। एक बार फिर से सुन लीजिए, असम हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया और मेघालय हो गया। असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, इन पांच स्टेट्स को आप ध्यान रखना और कितना किलोमीटर इंडिया बाउंड्री शेयर करता है वो भी ज़रूर ध्यान रखना। सबसे लंबी बाउंड्री हम बांग्लादेश के साथ ही शेयर करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who has been recently honoured with international mother language award this year. तो बोलते हैं कि इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज अवार्ड जो है वो इस वर्ष दिया गया जब, तो वो किसको दिया गया, वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज अवार्ड जो है वो इस वर्ष दिया गया, वो दिया गया किसको? डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा को। ऑप्शन बी सही आंसर है। डॉक्टर मिश्रा का नाम आपने ध्यान रखना है कि इनको जो है ये अवार्ड दिया गया है। अब इनको अवार्ड दिया गया है, सही बात है, किसके द्वारा इनको ये अवार्ड दिया गया? तो ये इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज अवार्ड जो है वो इनको बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना के द्वारा दिया गया और ढाका में जो है वो दिया गया। ये जो डॉक्टर मिश्रा हैं, डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा इनका पूरा नाम है, ये फर्स्ट इंडियन है जिनको ये अवार्ड दिया गया है। फिर ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये लैंग्वेज, कल्चर, एजुकेशन इन फील्डों में जो है वो काम कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से काम कर रहे हैं और ये आपने ध्यान रखना है। ये अवार्ड जो है ये 2021 में ही इंस्टीट्यूट किया गया था, मतलब 2021 से ही ये अवार्ड दिया जा रहा है। इंस्टीट्यूट इस टाइम किया गया है इसको और यूनेस्को जो है इस अवार्ड को देता है। जो मदर लैंग्वेज में अपना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन जो है वो प्ले करते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है।
तो अब ये आपको सारा यहाँ से अवार्ड के बारे में पता चल गया। अब नहीं भूल सकता आपको क्योंकि हमने डिटेल में जान लिया। ये पंद्रह क्वेश्चन है, परंतु यहाँ से कुछ भी पूछा जाएगा ना आपसे तो आप डेफिनेटली ठीक कर कर आएंगे exam में। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which Indian state topped the medal tally of fifth Khelo India youth game. तो बोलते हैं कि पांचवें नंबर की जो खेलो इंडिया यूथ गेम हुई उसमें कौन से स्टेट ने जो है वो टॉप स्थान हासिल किया है, कौन सा स्टेट जो है वो सबसे ऊपर ऊपर वाले स्थान पर जो है वो रहा है। तो महाराष्ट्र सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही आंसर है। महाराष्ट्र ने जो है वो fifth Khelo India youth games में जो है वो टॉप स्थान हासिल किया है। अब आप क्या ध्यान रखेंगे कि 2022 में जो है ये खेले हैं 2022 की हुई 2023 में, महाराष्ट्र ने टॉप स्थान हासिल किया, दूसरा स्थान जो था वो हरियाणा में रहा। 2021 में जब ये गेम्स हुई थी तो हरियाणा ने यहाँ पर पहला स्थान हासिल किया था। और फिफ्थ खेलो इंडिया गेम्स हुई कहाँ पर, मध्य प्रदेश में जो था ये पांचवें नंबर की खेलो इंडिया गेम्स जो था वो हुई, यूथ गेम्स इनको आप कह सकते हैं, खेलो इंडिया गेम्स। तो ये आपने ध्यान रखना है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो गया, पांचवें नंबर की थी, ये भी आप ध्यान रखना। तो अब ज़्यादा जब बताने की ज़रूरत नहीं है, ये सारा हमने जान लिया, इतने ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं who is chair of who is chairman of twenty second law commission which was recently extended until twenty twenty four. तो बोलते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेकेंड नंबर का जो लॉ कमीशन है उसको जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया है 2024 तक। तो इसके चेयरमैन कौन है, ये हैं जस्टिस ऋतुराज अवस्थी, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। जस्टिस ऋतुराज अवस्थी जो है वो ट्वेंटी सेकेंड जो लॉ कमीशन है उसके जो है वो चेयर हैं, उसकी उसको चेयर कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं। लॉ कमीशन जो होता है वो non statutory committee, non statutory body में जो है वो आता है। पहला लॉ कमीशन इंडिपेंडेंट इंडिया का जो था वो एस्टेबलाइज किया गया था 1955 में। कब? 1955 में जो था वो किया गया था। तीन साल के लिए जो था वो किया था, ये आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि ब्रिटिश इंडिया के दौरान, ब्रिटिश राज के दौरान जो फर्स्ट लॉ कमीशन एस्टेबलाइज किया गया था वो 1834 में by the chartered act of 1833 जो था वो किया गया था और लॉर्ड मॉकले के अध्यक्षता में जो था वो किया गया था, वो भी आपने ध्यान रखना है। अब जस्टिस ऋतुराज अवस्थी जो है ये इस ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन के जो हैं वो चेयरमैन हैं और ये 2024 तक एक्सटेंड किया गया है, ये भी आपने ध्यान रखना है। First law commission of independent India ध्यान रखना है और फर्स्ट लॉ कमीशन जो ब्रिटिश इंडिया के दौरान अपॉइंट किया गया था वो भी अब ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चंस हो गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से, ये क्वेश्चंस आप ज़रूर ध्यान रखें, सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे।
अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently brigadier B D Mishra has been appointed as governor lieutenant governor of which of the following state union territory. B D Mishra को या तो गवर्नर बनाया गया है या तो लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है। गवर्नर बनाया गया होगा तो स्टेट का बनाया गया होगा, अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है तो केंद्र शासित प्रदेश का बनाया गया है। यही पूछते हैं यहाँ पर कि बी डी मिश्रा जो है वो कहाँ के बने हैं। तो अगर हम जस्टिस बी डी मिश्रा की बात करते हैं कि जी ये कहाँ के बने हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर या गवर्नर, तो ये बने हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर और ये बने हैं जी लद्दाख के। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जो ऑल exam की ऑडियो रेडियो सीरीज हमने चलाई है उसमें ये क्वेश्चन बहुत डिटेल से बहुत बार मैंने आपको रिवाइज करवाया है, और वहाँ पर बार बार रिवाइज करवाने का क्या मकसद था कि ये भूले ना आपको exam में, ये exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब justice B D brigadier Mishra के बारे में ही पहला क्वेश्चन आप ये ध्यान रखना कि ये गवर्नर थे अरुणाचल प्रदेश के, इनको गवर्नर बनाया गया लद्दाख का, लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया लद्दाख का। तो गवर्नर में आपने ध्यान रखना है कि एक तो लद्दाख के बनाए गए हैं नए गवर्नर, हिमाचल प्रदेश के भी नए गवर्नर जो हैं वो इसी दौरान बनाए गए थे। हिमाचल प्रदेश के जो नए गवर्नर बनाए गए थे वो शिव प्रताप शुक्ला जो था वो बनाए गए थे, उनका नाम आपने ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कि सी पी राधाकृष्णन को जो है वो झारखंड का गवर्नर जो है वो बनाया गया है। लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को जो है वो गवर्नर बनाया गया है सिक्किम का, इनका नाम ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि अरुणाचल प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल केवलिया त्रिविक्रम, इनका नाम आपने ध्यान रखना है। सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर्ड जज हैं जिनका नाम है अब्दुल नज़ीर, इनको गवर्नर बनाया गया है आंध्र प्रदेश का, इनका नाम भी आपने ध्यान रखना है। चंद कटारिया बनाए गए हैं, तो चांद कटारिया बनाए गए हैं, चांद कटारिया जो है वो असम के गवर्नर जो है वो बनाए गए हैं। और भी बहुत सारी अपॉइंटमेंट्स की गई हैं, परंतु इंपॉर्टेंट वन मैंने आपको बता दी। गवर्नर की अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट जो है वो गवर्नर की अपॉइंटमेंट्स जो है वो करते हैं। गवर्नर को शपथ कौन दिलवाता है ये आप कमेंट करके जो है वो जल्दी से बता दीजिए कि गवर्नर की ओथ, ओथ यानी कि शपथ जो है वो गवर्नर की कौन कंडक्ट करवाता है। और साथ में ही TELEGRAM पर क्वेश्चंस आपको क्विज की फॉर्म में प्रैक्टिस करने को मिल जाएंगे। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल भी मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.